नमस्कार मित्रो, सभी को जेश चियाराम, कल की पुलिस की हरकत आप सब ने देखी हैं क्या हमारे भारत देश में अगर कहीं पर गलत होता है, तो क्या उस इश्यू के उपर हम आवाज नहीं उठा सकते क्या उसका प्रटेस हम नहीं कर सकते क्या उस विशे पर हम बात नहीं कर सकते अंबर पेट शेत्र में जहां पर एक नहीं मज़िद का निर्मान किया जा रहा था वो वही सी जगा है जहां पर रोड वेंडिंग में जिस विक्ती का मकान तोड़ा गया उस विक्ती को दो करोड़ पचास लाख रुपए मुंसिपल कॉर्परेशन ते दे दिया गया देने के बाद में ही वो मकान तोड़ा गया यानि जिस विक्ती का मकान था मकबूल वो विक्ती का नाम था और उसके दो भाई थे उन दोनों भाईयों को दो करोड़ पचास लाख रुपए देने के बाद में ही मुंसिपल कॉर्परेशन ने वो जगा पर अपना कबज़ा किया रोड़ विड़ने के लिए घर तोड़ दिया घर तोड़ने के बाद में इस्तानिय लोगों का ये दावा है कि ये वकबोर्ड लैंड है और यहाँ पर पुरानी मज़िद थी एक तो वो जगा छोटी फिर वहाँ पर मज़िद कहां से आई दूसरी बात इतने सालों से एक परिवार हों पर रह रहा है बच्चे पैदा कर रहा है समसार कर रहा है तो आपको वो मज़िद थी बोलके पहले क्यों याद नहीं आया जब सरकार ने वो जगाप ले ली दो करोर पजास लाग रुपे दे कर उसके बाद में तोडने के बाद में तुम्हें क्यों याद आया यह वो कुछ ना चाहता हूँ देखिए वहाँ पर मज़िद नहीं थी और M.I.M. के M.L.S M.I.M. के गुंडे सबी लोग मिलकर एक नया ड्रामा वहाँ पर स्टार्ट करें और अंबर पेट में नहीं मज़िद बनाने का यह लोग एक योजना बनाए मैं पुलिस प्रशासन को यह कहना चाहूँगा कि वहाँ पर कुछ नहीं था कोई भी नई चीज बननी नहीं चाहिए मैं आपको यह कहना चाहूँगा हम पुलिस के साथ है लेकिन वहाँ पर अगर कोई भी नया कंसक्षन होगा तो हमें डहाना भी आता है इसलिए मैं पुलिस प्रशासन से सरकार से को कोई एक नया इश्यू ना पैदा करे एक नहीं अयोध्या को जनम ना दे यह मैं पुलिस प्रशासन को कहना चाहूँगा हम आपके साथ है किसी प्रकार का कोई नया काम नहीं होना है यह मैं आपको